नमस्कार दोस्तों, ReEducation IAS academy में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, हमने कल एक वीडियो बनाया था कक्षा छः की एनसीईआरटी के प्रश्नों को आधार मान के, लेकिन उसमें दिक्कत क्या आई थी, मैंने उस वीडियो को पोर्ट्रेट मोड पे बना दिया, जिसकी वजह से वो दिखने में बहुत दिक्कत कर रहा था। लेकिन आज उस कमी को पूरा कर लिया गया। आज इसको मैं लैंडस्केप पे बना रहा हूँ, आपको दिखने में कोई दिक्कत नहीं होगी। ये जो है ये कक्षा सात की एनसीईआरटी के प्रश्नों पर आधारित है और इसमें पहला प्रश्न हमारा है कि अमरबेल उदाहरण है। ठीक है, अमरबेल किसका उदाहरण है? तो यदि हम खाने मतलब कोई पौधा या जंतु भोजन बना पा रहा है या नहीं बना पा रहा है, उसके आधार पर दो भागों में बांटते हैं। ठीक, एक होते हैं स्वपोषी, एक होता है स्वपोषी, दूसरा होता है विषमपोषी। ठीक है, परपोषी नहीं, विषमपोषी। तो स्वपोषी भी होते हैं जो अपना भोजन खुद बना लेते हैं, जैसे पीस में आते हैं ज़्यादातर पेड़ पौधे। ठीक है, सूर्य का प्रकाश का उपयोग करते हैं, जल लेते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड लेते हैं, अपना भोजन ही बना लेते हैं। विषमपोषी क्या करते हैं, अपना भोजन नहीं बना पाते हैं, ये प्रत्यक्ष अप्रत्यक्ष रूप से दूसरे जंतुओं या पेड़ पौधों पर आश्रित होते हैं, वे विषमपोषी होते हैं। अब बात आती है अमरबेल की। अमरबेल क्या है? अमरबेल जो है इसके पास अपना क्लोरोफिल नहीं है। अगर इसके पास क्लोरोफिल नहीं है तो क्या करेगा, ये अपना भोजन बना नहीं पाएगा। अब अपना भोजन नहीं बना पाएगा ये किसी, तब ये किसी ना किसी पौधे पर आश्रित होगा। तो अमरबेल किसी ना किसी पौधे पर पीली पीली रस्सियों के रूप में लटका रहता है और इसके पास क्लोरोफिल नहीं है तो अपना भोजन नहीं बना पाएगा। तो जब भोजन नहीं बना पाएगा तो वह उसी पौधे से हुक के द्वारा अपने हुकों को उस पौधे में पेनिट्रेट करेगा और उस पौधे का जो भोजन होगा उसको ये अवशोषित कर लेगा और अपना जीवन चलाएगा। तो इस कंडीशन में अमरबेल किसका उदाहरण हो गया? परजीवी का, क्योंकि यह दूसरों के ऊपर जीवित है। तो अमरबेल हमारा क्या हो गया? परजीवी। ठीक है, या स्वपोषी, परपोषी, मृतजीवी ना हो कि क्या है, परजीवी है। हमारा अगला प्रश्न है कि कीटों को पकड़कर अपना आहार बनाने वाले पादप का नाम है। ठीक है, सबसे पहले ये जाने कि ये पादप कीटों को पकड़कर आहार क्यों बनाते हैं। देखिए, जो पौधे दूसरे कीटों को पकड़कर अपना आहार बनाते हैं वे ऐसी जगह पर उगते हैं जहां नाइट्रोजन की कमी होती है। ठीक है, उस मिट्टी में नाइट्रोजन की कमी होती है। अब इस नाइट्रोजन की अगर कमी है तो वो पौधे प्रोटीन नहीं बना पाएंगे, कार्बोहाइड्रेट तो बनाएंगे लेकिन वो प्रोटीन नहीं बना पाएंगे। इस प्रोटीन को बनाने के लिए नाइट्रोजन की आवश्यकता है। इसके लिए क्या करते हैं, अपनी पत्तियों को एक ट्रैप की तरह बना लेते हैं जिसमें छोटे छोटे कीड़े मकोड़े फंस जाते हैं और उन कीड़े मकोड़ों को ये पाचक रस सिक्रेट करते हैं, उनको पचा लेते हैं, जिससे इनको मिल जाता है क्या, नाइट्रोजन। और इस नाइट्रोजन का उपयोग करके ये बना लेते हैं अपने लिए प्रोटीन। तो ठीक है, कीटों को पकड़कर आहार बनाने वाले पादप का नाम है वीनस फ्लाई ट्रैप। ऐसा काम करते हैं वीनस फ्लाई ट्रैप और सनड्यू, दोनों पौधे इस तरह का काम करते हैं। ठीक है, अगला प्रश्न हमारा है अमरबेल जिस पादप पर आरोहित होकर उसे अमूल्य पोषकों से वंचित करता है उस पादप को क्या कहते हैं? तो उस पादप को कहते हैं परपोषी। ठीक है, परपोषी नाम से ही ऐसा लगता है जैसे दूसरों को पोषित कर रहा है। ठीक है, परपोषी मतलब होता है दूसरों को पोषित करने वाला। परपोषी जंतु भी हो सकता है और पौधा भी हो सकता है। जैसे अमरबेल किसी पौधे पर आश्रित होता है आश्रय के लिए, अपने निवास स्थान के लिए, दूसरा उसी से अपना भोजन प्राप्त करता है। उस इस अवस्था में वो पौधा जिससे यह अपना भोजन ले रहा और जिस पर यह निवास कर रहा वो पौधा अमरबेल के लिए क्या हो गया, परपोषी हो गया। उसी प्रकार से हमारे सिर में जूं पाए जाते हैं, जूं हमारे सिर में निवास करते हैं और हमारे खून को भी चूसते हैं। ठीक है, ये दोनों क्रिया ये हमारे सर में करते हैं। तो इस कंडीशन में जूं क्या हो गया, वो हो गया परजीवी, और हम हम क्या हो गए जूं के लिए परपोषी, क्योंकि हम उसको पोषित कर रहे हैं। ठीक है, तो हमारा बेल क्या हो गया, अरे अमर बेल जिस पादप पर उग रहा है वो उस पादप को क्या कहेंगे हम, परपोषी कहेंगे, और अमरबेल को क्या कहेंगे हम, परजीवी कहेंगे। ठीक है, अगला प्रश्न क्या है, पादप के किस भाग द्वारा प्रकाश संश्लेषण हेतु वायु से कार्बन डाइऑक्साइड ली जाती है तथा प्रकाश संश्लेषण के उपरांत ऑक्सीजन निकाली जाती है। ठीक है, तो जब प्रकाश संश्लेषण की क्रिया करते हैं पादप तो वे कार्बन डाइऑक्साइड को ग्रहण करते हैं, लेकिन ये क्रिया वे किस तरीके से करते हैं, तो हम जानते हैं कि जो पत्तियां होती हैं, पादप की जो पत्तियां होती हैं, इसमें पाए जाते हैं छोटे छोटे स्टोमेटा। ठीक है, जिसे स्टोमेटा रंध्र कहते हैं। इस रंध्र के द्वारा क्या होता है, कार्बन डाइऑक्साइड पत्तियों के अंदर जाता है और ऑक्सीजन क्या होता है, पत्तियों से बाहर आता है। ठीक है, तो वो क्या होता है, रंध्र होता है। ठीक है, ये उसी प्रकार है जैसे हमारे घर में आ, किचन होता है। ठीक है, किचन होता है, किचन में वाटर सप्लाई चलो हो गई, अंदर अंदर दीवार के अंदर से वाटर सप्लाई हो गई, लेकिन जो रॉ मटेरियल है, सब्जी, चावल, दाल, ये एक दरवाजे से अंदर जाता है और जो वेस्ट प्रोडक्ट होता है उसी दरवाजे से बाहर आता है। तो ये क्रिया हमारे यहाँ किचन का दरवाज़ा करता है। ठीक इसी प्रकार जो होता है, पत्तियों में रंध्र होते हैं, स्टोमेटा होते हैं। स्टोमेटा क्या करते हैं, वो ठीक उसी किचन के दरवाजे का काम करते हैं जिससे कार्बन डाइऑक्साइड अंदर आती है, ऑक्सीजन बाहर निकलती है। ठीक है, और इसी के साथ जल भी इसी रंध्र से बाहर, इसी स्टोमेटा से जल भी बाहर निकलता है। तो ठीक है, तो इसका आंसर हो गया रंध्र। अगला प्रश्न हमारा है कि कीटभक्षी पादप किस प्रकार की मृदा में उगते हैं। ठीक है, तो कीटभक्षी पादप उसी मृदा में उगेंगे जहां नाइट्रोजन की कमी होगी, क्योंकि इसीलिए कीट का भक्षण करते हैं, क्योंकि इनके, उनको नाइट्रोजन नहीं मिलता है, वो बिना नाइट्रोजन के प्रोटीन नहीं बना सकते और इस प्रोटीन को बनाने के लिए वे कीटों का भक्षण करते हैं, जिससे उनको नाइट्रोजन प्राप्त होता है और अपनी प्रोटीन बनाते हैं। तो कीट भक्षी पादप किस मृदा में उगेंगे? जहां नाइट्रोजन की कमी होगी। हमारा अगला प्रश्न है कि जंतु एवं अधिकतर अन्य जीव जो पादपों द्वारा संश्लेषित भोजन ग्रहण करते हैं उन्हें क्या कहते हैं? ठीक है, देखो जंतु या अन्य जीव जो पादपों द्वारा भोजन, जो पादपों ने भोजन बनाया उसको ग्रहण कर रहे हैं, तो वे क्या कहलाएंगे? विषमपोषी। मैंने आपको अभी बताया था ठीक इसके पहले। तो भोजन, कोई जीव जंतु भोजन बना पा रहा है या नहीं बना पा रहा है, उसके आधार पर दो भागों में विभाजित किया गया। जो बना पा रहे हैं उनको स्वपोषी कह दिया गया, जो नहीं बना पा रहे हैं उनको विषमपोषी कह दिया गया। ठीक है, और परजीवी मैंने बताया था कि जो दूसरे के ऊपर भोजन के लिए और आश्रय के लिए दूसरों, दूसरे जीव जंतु या पेड़ पौधे पर निर्भर करता है उसको क्या जाता है? परजीवी कह देते हैं। ठीक है, भोजन और आश्रय के लिए जो दूसरों पर निर्भर है, और जिस पेड़ पौधे या जंतु पर वो निर्भर रहता है उसको परपोषी कहते हैं। ठीक है, इस परपोषी को लेकर बहुत लोग ज़्यादा गलती करते हैं। इस क्वेश्चन में देखिए कि तिरसठ परसेंट बच्चों ने क्या किया है, परपोषी आंसर लगाया, लेकिन परपोषी नहीं होते, वो विषमपोषी होते हैं। ठीक है, वो विषमपोषी होते हैं जो भोजन अपना नहीं बना पाते। ठीक है, अगला प्रश्न क्या है, सभी जीवों के लिए ऊर्जा का चरम स्रोत क्या है? ये तो बहुत आसान क्वेश्चन है। सभी जीवों के लिए ऊर्जा का चरम स्रोत क्या है? हमारा सूर्य है। अगला प्रश्न, लाइकेन किन दो जीवों के बीच सहजीवी संबंध दर्शाता है? तो लाइकेन जो होता है वो शैवाल और कवक के बीच सहजीवी संबंध दर्शाता है। देखिए लाइकेन कोई नया पौधा नहीं है, ठीक है, लाइकेन कोई नया पौधा नहीं है। ये ठीक उसी प्रकार से जैसे एक बॉय है एक गर्ल है, ठीक है, ये दोनों अलग अलग हैं, लेकिन जब इनकी शादी हो जाएगी तो बॉय का काम क्या हो जाता है, यह इस गर्ल के लिए निवास स्थान, निवास स्थान रहने के लिए निवास स्थान और खाने पीने के लिए कच्चा पदार्थ लेके आए। ठीक है, कच्चा पदार्थ, ये दोनों काम ये होता है कि निवास स्थान और खाने पीने के लिए कच्चे पदार्थ की व्यवस्था बॉय करे, और लड़की का काम क्या हो जाता है, वो उनको पका के भोजन के रूप में इनको परोसे। तो इस कंडीशन में बॉय और गर्ल, लड़का लड़की क्या कहलाएंगे? जब ये निवास स्थान और कच्चा पदार्थ ले आ रहा है और लड़की भोजन बना रही है उससे, तो ये दोनों क्या कहलाते हैं? दंपत्ति। ठीक है, दंपत्ति, लड़का लड़की ना होकर दंपत्ति कहलाते हैं।
ठीक उसी प्रकार क्या होता है कि शैवाल और कवक, शैवाल के पास क्या है, इसके पास क्लोरोफिल है। शैवाल के पास क्या है, आप ये सब बातें समझ लीजिए, आपको कभी जिंदगी में भूलेगा नहीं, ठीक है। शैवाल के पास क्या है, इसके पास क्लोरोफिल है, और कवक के क्या करता है, इसके पास क्लोरोफिल नहीं है। तो क्लोरोफिल कवक क्या करता है, ये शैवाल के लिए निवास स्थान, रहने के लिए निवास स्थान, और क्या करता है, जल और खनिज लवण ला के देता है, ठीक, कच्चा पदार्थ ला के देता है। और शैवाल के पास क्या क्लोरोफिल है, तो ये कर देता है कि इस जल और खनिज लवण और कार्बन डाइऑक्साइड का उपयोग करके भोजन बनाता है। इस भोजन का उपयोग कौन करता है, ये दोनों लोग शैवाल और कवक करते हैं। तो इस समय शैवाल और कवक दोनों को क्या कह दिया जाता है, लाइकेन कह दिया गया है। जैसे बॉय और गर्ल दोनों अलग थे, लड़का लड़की अलग थे, लेकिन शादी बाद उनको दंपति कहा गया, उसी प्रकार इसको क्या कह दिया जाता है, लाइकेन कह दिया। तो लाइकेन किन दो जीवों के बीच संबंध दर्शाता है, शैवाल और कवक के बीच में, ठीक है। एक खाना बनाता है और एक खाना बनाने के लिए जो कच्चा पदार्थ होता है उसकी व्यवस्था करता है। इस प्रकार की पोषण प्रणाली को जिसमें जीव किसी मृत एवं विघटित जैव पदार्थों से पोषक तत्व प्राप्त करते हैं, क्या कहलाती है, ठीक है। अगर कोई जीव है वो मृत या विघटित जैव पदार्थों से पोषक प्राप्त कर रहा है, उसे मृत जीवी कहते हैं, ठीक है, मृत जीवी कहते हैं। मृत जीवी क्यों कहते हैं, क्योंकि इस क्रिया में वे जो मरे हुए जीव जंतु होते हैं उस पे पाचक रस का सिक्रीशन करते हैं। पाचक रस का सिक्रेशन करने के बाद जो पचित जो विघटित पदार्थ होता है उसका अवशोषण कर लेते हैं, ठीक है। ये काम होता है मृत जीवी, ठीक है। जो गिद्ध होता है वो मृत जीवी नहीं होता, ठीक है। गिद्ध और ये मृत जीवी नहीं होता, उसको सैक्रीवेंजर कहते हैं। वो बोटी बोटी काट के खाता है, वो चीज़ें अलग हैं। लेकिन जो मृत जीवों को सड़ाता है, गलाता है, ठीक है, उसको तो फिर उसका पाचन करता है, वो आपका हो जाता है मृत जीवी, ठीक है, विघटित करके खाता है। अगला प्रश्न हमारा है, पाचन तंत्र का निर्माण होता है, ठीक है। पाचन तंत्र की बात होगी तो पूरी पूरी जो आहार नाल है जो कि हमारे मुख से लेकर गुदा तक फैला हुआ है उसको लेते हैं, ठीक है। पाचन तंत्र का निर्माण कहाँ से होता है, पूरे पूरी की पूरी आहार नाल और उससे संबंध जो ग्रंथियां होती हैं, यदि उन दोनों को हम मिलाते हैं तो क्या हो जाता है हमारा पाचन तंत्र। ग्रंथियों में क्या आ जाता है, जैसे हमारा आ जाता है लीवर, Penkriyaj, ठीक है, ये सब क्या है, सलाइवरी ग्लैंड, ये सब क्या है, ग्रंथियां हैं। तो पूरा का पूरा पूरा आहार नाल और जो ये ग्रंथियां हैं, इन दो, दोनों को अगर मिला देते हैं तो हमारा पूरा क्या बन जाता है, पाचन तंत्र, ठीक है। अगला प्रश्न हमारा क्या है, कि लाला ग्रंथि से लार ग्रंथि से स्रावित लार किसके पाचन में सहायक सहयोग करती है? तो ये स्टार्च के पाचन में सहयोग करती है, क्योंकि स्टार्च का पाचन हमारे मुख से शुरू हो जाता है। तो इस स्टार्च को पाचन करने के लिए क्या क्या मदद करता है हमारी लार, क्योंकि लार में कार्बोहाइड्रेट को पाचन करने वाले एंजाइम पाए जाते हैं, ठीक है। तो लार किसके पाचन में सहयोग करती है? स्टार्च के पाचन में सहयोग करती है। अगला प्रश्न है हमारा, मानव शरीर में पाचन का अधिकांश भाग किस अंग में संपन्न होता है? तो मानव शरीर में पाचन का अधिकांश भाग जो होता है छोटी आंत में संपन्न हो जाता है, ठीक है, क्योंकि छोटी जो हमारा पेट होता है जिसको हम कहते हैं अमाशय, ठीक है, जो हमारा अमाशय होता है उसमें मुख्यतः प्रोटीन का पाचन होता है। अमाशय में मुख्यतः प्रोटीन का पाचन होता है, लेकिन जब ये भोजन छोटी आंत में जाता है तो वहाँ पर वसा, फैट, कार्बोहाइड्रेट और प्रोटीन तीनों का पाचन होता है, ठीक है, तीनों का पाचन होता है और छोटी आंत में ही इन तीनों का अवशोषण भी हो जाता है, ठीक है। तो मानव शरीर में पाचन का अधिकांश भाग कहाँ संपन्न होता है? तो ये छोटी आंत में संपन्न होता है और छोटी आंत में ही फैट, कार्बोहाइड्रेट और प्रोटीन का अवशोषण भी हो जाता है। अगला प्रश्न हमारा है कि अत्यधिक कुंडली छोटी कुंडली नहीं कुंडलित छोटी आंत की लंबाई कितनी होती है, ठीक है। तो अत्यधिक कुंडलित जो छोटी आंत होती है उसकी लंबाई होती है सेवन पॉइंट फाइव मीटर, ठीक है, सेवन पॉइंट फाइव मीटर होती है हमारे छोटी आंत की लंबाई। और छोटी आंत कितने भागों में विभाजित होता है? ये तीन भागों में विभाजित होता है। एक होता है डिओडेनम, एक होता है जियोजेनम, एक होता है इलियम, ठीक है, डिओडेनम, जियोजेनम, इलियम। इसको हम कह देते हैं डीजेआई। जैसे गांव में कोई प्रोग्राम होता है तो लोग पूछते हैं डीजेआई। तो छोटी आंत में कितने भाग हैं? तीन। पहला क्या है? डी, डीजे मतलब डी, डिओडेनम, जेजेनम और इलियम। आप डीजेआई से इन तीनों को याद रख सकते हैं, ठीक है। ये सेवन पॉइंट फाइव मीटर का होता है। अगला प्रश्न हमारा है, मनुष्य में बड़ी आंत जो छोटी आंत की अपेक्षा चौड़ी और छोटी होती है, ठीक है, जिसका मुख्य कार्य जल और खनिज लवणों का अवशोषण, मतलब बड़ी आंत में क्या होता है, मुख्यतः जल और खनिज लवण मतलब मिनरल्स का अवशोषण हो जाता है। कि लंबाई कितनी होती है, यहाँ पूछा तो इसकी लंबाई क्या होती है, वन पॉइंट फाइव मीटर, ठीक है। अगर छोटी बड़ी आंत की बात करें तो ये भी तीन भागों में विभाजित होता है। एक होता है सीकम, दूसरा होता है कोलन, आखिरी होता है रेक्टम। तो इसको आप भी सीको और आर जैसा भी बना पाए, पहला होता है सीकम, कोलन और रेक्टम। पहले तो सीको पड़ाका आता है तो इसको सीको याद कर लीजिए, बाकी आखिरी वाला रेक्टम होता है आप उसको अपने आप से समझ लीजिए, ठीक है। सीकम कोलन में अगर आपको दिक्कत आ रही है कि कौन सीकम पहले है तो आप इसको सीको से याद कर लीजिए, क्योंकि हमारे यहाँ सीको पड़ाका बहुत फेमस है। अगला प्रश्न हमारा है, ठीक है, शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि क्या है? शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि है यकृत। यकृत जिसे इंग्लिश में कहते हैं Liver. सबसे बड़ी ग्रंथि क्या होगी? यकृत, ठीक है। और बाकी Penkriyaj क्या होता है? यकृत से, Penkriyaj से सभी प्रकार के जो पाचक रस होते हैं ये सिक्रीट होते हैं, ठीक है। Penkriyaj से अगर पूछा जाए कि सभी प्रकार के पाचक एंजाइम किस से सिक्रीट होते हैं, तो Penkriyaj से, जिसे अग्नाशय कहते हैं, उससे सिक्रीट होते हैं। हमारा अगला प्रश्न है, आहार नाल का सबसे चौड़ा भाग क्या है? ठीक है, आहार नाल का सबसे चौड़ा भाग क्या है? हमारा आमाशय है, ठीक है। छोटी आंत बड़ी आंत नहीं, आमाशय। आमाशय क्या होता है? जे आकार का होता है, जे आकार का होता है। ये हमारे आहार नाल का सबसे चौड़ा भाग होता है। अगर चौड़ा नहीं होगा तो हम जल्दी जल्दी एक थाली खाना खाते हैं, वो कहाँ स्टोर होता है? वो ओइसोफेगस से आकर कहाँ स्टोर हो जाता है? स्टमक में, ठीक है। तो इतना चौड़ा होता है कि लगभग एक थाली खाना इसमें आ जाता है, ठीक है। तो सबसे चौड़ा भाग क्या हो गया आपका? आमाशय। अगला प्रश्न है, कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन और वसा का संपूर्ण पाचन तथा अवशोषण किस भाग में होता है? तो अभी हमने देखा था कि संपूर्ण पाचन कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन और वसा का हमारी छोटी आंत में होता है, और वहीं पर क्या हो जाता है, इसका विलाई के द्वारा इसका अवशोषण भी हो जाता है, जिसे रसांकुर कहते हैं। बिलाई, बिलाई रसांकुर क्या करते हैं, अपना क्षेत्रफल बढ़ा लेते हैं और जो इसका पचित भोजन होता है उसका अवशोषण कर लेते हैं। अगला प्रश्न हमारा है, पित्त रस का स्रावण किस ग्रंथ के द्वारा होता है? देखिए, स्रावण की बात हो रही है, स्टोरेज की नहीं, ठीक है। स्रावण मतलब सिक्रीशन जो होता है, पित्त रस मतलब बाइल का सिक्रीशन जो होता है वो हमारे Liver से होता है, यकृत से। लेकिन ये जाके स्टोर कहाँ होता है? हमारे पित्ताशय में, ठीक है। हमारे पित्ताशय जिसे कहते हैं Gall bladder, तो ये Gall bladder में जाके स्टोर होता है, लेकिन सिक्रीट कहाँ से होता है? हमारे Liver से, यकृत से। और यकृत को सबसे बड़ी ग्रंथ भी कहा जाता है। हमारा अगला प्रश्न है कि ऐसे जंतु जो जुगाली करते हैं, जिन्हें रूमिनेंट या रोमंथी कहा जाता है, में आमाशय कितने भागों में बटा होता है? जैसे हमारा आमाशय क्या होता है, तीन भागों में बटा होता है, लेकिन ऐसे जंतु जो जुगाली करते हैं उनका चार भागों में बटा होता है, ठीक है। जिसका पहला भाग क्या होता है, र्यूमेन होता है, ठीक है। पहला भाग क्या हो जाता है इसका, र्यूमेन होता है, रूमेन। रूमेन का काम क्या है कि जब जीव जंतु मतलब ये गाय भैंस बकरी, जब इनको भोजन मिलता है तो जल्दी जल्दी क्या करते हैं, भोजन को ये ग्रहण करते हैं, अपने स्टमक के र्यूमन पार्ट में इसको स्टोर करते हैं। यहाँ ये केवल स्टोर नहीं होता, यहाँ पे पाए जाते हैं बैक्टीरिया, तो जो इस घास में जो सेलुलोज है उसके पाचन में मदद करते हैं, ठीक है। घास का जो सेलुलोज होता है उसके पाचन में मदद करता है, और सेलुलोज क्या है, कार्बोहाइड्रेट है, और इसी कार्बोहाइड्रेट का प्रयोग ये अपने लिए एनर्जी के रूप में करते हैं। तो तो जो जंतु होते हैं, गाय भैंस बकरी हो गए, इनका जो अमाशय होता है वो चार भागों में बटा होता है। पहला भाग र्यूमन होता है, र्यूमन में ये जीव जंतु अपना क्या करते हैं, भोजन जल्दी जल्दी खा के इकट्ठा कर लेते हैं और जब ये शांति से बैठते हैं तो उसको छोटे छोटे पैकेटों में अपने मुख में लाते हैं। उसको क्या करते हैं, काट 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 के छोटे पार्टों में विभाजित करते हैं और फिर अंदर लेके जाते हैं, फिर उसके बाद इसका पाचन होता है। अगला प्रश्न हमारा है कि कुछ जानवर जैसे घोड़ा और खरगोश सेलुलोज का पाचन बैक्टीरिया द्वारा कहाँ किया जाता है। देखिए जहाँ जिसमें र्यूमन पाया गया वहाँ तो सेलुलोज का पाचन र्यूमन पार्ट में हो गया, अमाशय के र्यूमन पार्ट में उसका पाचन शुरू हो क्योंकि वहाँ बैक्टीरिया पाए जाते हैं। लेकिन जो घोड़ा खरगोश होते हैं ये जुगाली नहीं करते, तो इसमें क्या होता है, सेलुलोज का पाचन क्या होगा, तो जो छोटी आंत होती है, जो छोटी आंत इधर से आ रही है, यहाँ से बड़ी आंत शुरू होनी है, इस बीच में पाया जाता है एक अंधनाल, ठीक है। इस अंधनाल में बैक्टीरिया पाए जाते हैं जो सेलुलोज के पाचन में मदद करते हैं, ठीक है। अगला प्रश्न क्या है हमारा कि निम्नलिखित में से कौन सा खाद्य घटक अपने पाचन के उत्पाद से सही सुमेलित नहीं है, ठीक है। तो इसमें कार्बोहाइड्रेट का जब पाचन हो जाता है तो ये किसमें टूटता है, ये टूट जाता है शर्करा में, ठीक है, ग्लूकोज में, तो ये तो सही है। वसा का जब पाचन हो जाता है तो ये वसा अम्ल या ग्लिसरॉल में टूट जाता है, ठीक है, ये भी सही है। प्रोटीन का जब पाचन होता है तो ये एमिनो एसिड में टूट जाता है। तो तीनों के तीनों क्या है, सही है। और इसी शर्करा, वसा, अम्ल, ग्लिसरॉल या एमिनो एसिड के रूप में ही ये हमारा जो भोजन होता है ग्लूकोज में जाके, अरे हमारे ब्लड में जाके मिलता है, ठीक है। ये इसी रूप में ये हमारे ब्लड में मिलता है और ब्लड के द्वारा यह शरीर के विभिन्न भागों में पहुंचाया जाता है। अगला प्रश्न हमारा है प्रश्न नंबर बाईस, एक वयस्क मनुष्य में दंत गर्त में धसे हुए कुल चार प्रकार के दांत पाए जाते हैं। मतलब यहाँ ये कह रहा है कि एक वयस्क मनुष्य में क्या होता है कि कुल चार प्रकार के दांत पाए जाते हैं जो गड्ढों में धसे होते हैं। गड्ढों में धसे होते हैं इसलिए इनको क्या कहा जाता है, थीकोडांट, ठीक है, थीकोडांट कहा जाता है क्योंकि ये एक सॉकेट में धसे होते हैं, जितने भी दांत होते हैं सॉकेट में धसे होते हैं, थीकोडांट। और ये चार प्रकार के होते हैं, ये सभी मनुष्य में जो दांत होते हैं चार प्रकार के होते हैं, इसलिए इनको कहा जाता है हेट्रोडांट, विषमदंती कहा जाता है, ठीक है, गर्तदंती, विषमदंती। लेकिन ये पूछ रहा है कि इसका फार्मूला क्या होता है, दंत फार्मूला क्या होता है, तो दंत फार्मूला ये होता है इक्कीस तेईस, ठीक है। तो दो क्या होते हैं, इंसीजर, फिर ठीक एक कैनाइन और दो मोलर, प्रीमोलर और तीन मोलर, ठीक है, तीन मोलर। तो ये क्या है, जैसे अगर हम पूरे अपने मुख को चार भागों में विभाजित करें, ठीक है, ये दांत है, इनको अगर हम चार भागों में विभाजित करें तो केवल एक पार्ट की बात हो रही है। इसके एक पार्ट में कितने पाए जाएंगे? दो इंसीजर, एक कैनाइन, दो प्रीमोलर और तीन क्या पाए जाएंगे? मोलर पाए जाएंगे, ठीक है। अब इसी को अगर हम चार से गुणा कर देंगे तो ये हो जाएगा चार दूनी आठ, चार एक के चार, चार दूनी आठ और चार तिहाई बारह, और इन सबको अगर हम जोड़ेंगे तो कुल मिला के बत्तीस दांत पूरे हो जाएंगे, ठीक है। तो बत्तीस दांत पूरे हो जाएंगे। लेकिन यहाँ अगर बच्चों की बात की जाए, ठीक है, छोटे बच्चों की बात की जाए तो उनका दंत फार्मूला होता है इक्कीस जीरो दो, ठीक है, उनका दंत फार्मूला होता है इक्कीस जीरो, ठीक है, दो। उसमें प्री मोलर नहीं निकले होते हैं बच्चों में और मोलर एक नहीं, जिसे अक्ल वाली दांत कहते हैं वो नहीं निकला होता है, दो मोलर निकले होते हैं, ठीक है, ये हो गया। अगला प्रश्न है हमारा, रेशम फाइबर जो कि रेशम कीट की प्यूपा अवस्था से प्राप्त होता है। ये प्रश्न पूछा जाता है कि रेशम कीट के किस अवस्था से हमें रेशम प्राप्त होता है, तो उसका सही आंसर क्या हो जाएगा? प्यूपा अवस्था, ठीक है। जब रेशम कीट से, मतलब रेशम कीट का जो मादा होती है जो अंडे देती है, अंडे से जो निकलता होता है लार्वा, ठीक है, लार्वा होता है। लार्वा को कैटापिलर भी कहते हैं, ठीक है, लार्वा को कैटापिलर भी कहते हैं। ये कैटापिलर क्या करते हैं, ये शहतूत की पत्तियों को लगातार 25 से 30 दिन तक खाते हैं, अपना आकार बड़ा कर लेते हैं। जब 25 दिन या 30 दिन बाद ये अपना आकार बड़ा कर लेते हैं तो ये प्यूपा अवस्था इनकी आ जाती है, ठीक है। कैटापिलर अवस्था से प्यूपा अवस्था में बदलते हैं। इस अवस्था में अपने आप को एक पतले धागे से ढक लेते हैं। इस पत, जिससे ढक लेते हैं, जैसे गोल जैसे संरचना बन जाती है, इसको कहा जाता है कोकून। और इस कोकून के अंदर क्या होता है, हमारा प्यूपा होता है। अब प्यूपा इस कोकून को काट के निकलने निकल ना जाए, इससे पहले क्या किया जाता है, इनको गर्म जल में उबाल लिया जाता है, जिससे प्यूपा इसके अंदर मर जाता है और इस धागे को अलग कर लिया जाता है। तो ये यहाँ प्रश्न ये नहीं है, ये तो मैंने इसलिए बताया कि आपको ये पता चले कि किस तरीके से किस अवस्था से आपको रेशम प्राप्त होता है। तो रेशम आपको प्राप्त होता है प्यूपा अवस्था से, रेशम कीट के प्यूपा अवस्था से आपको रेशम प्राप्त होता है। लेकिन रेशम क्या होता है, वो एक जंतु प्रोटीन होता है, ठीक है, ये एक प्रकार का एक प्रोटीन होता है, ठीक है। अगला प्रश्न हमारा है चौबीस नंबर, Doctor thermometer Fahrenheit scale का परिसर चौरानवे से 108 डिग्री फारेनहाइट तक होता है। मतलब ये कह रहा है कि जो हमारा थर्मामीटर होता है, Doctor thermometer, उसमें तो फारेनहाइट पैमाना जो होता है वो 94 से शुरू होता है, 94 फारेनहाइट से, और 108 फारेनहाइट तक जाता है।
लेकिन सेल्सियस में यह परिसर कितना होता है? तो सेल्सियस में 35 डिग्री सेल्सियस से 42 डिग्री सेल्सियस तक जाता है, ठीक है। तो ये हो गया Doctor thermometer की बात। उसमें चौरानवे फारेनहाइट से लेकर एक सौ आठ फारेनहाइट तक फारेनहाइट में परि, परि, पैमाना होता है, और लेकिन अगर डिग्री सेल्सियस में उसका परिसर देखें तो 35 से बयालीस तक होता है। अगला प्रश्न हमारा हो, आखिरी प्रश्न क्या है कि मानव शरीर का तापमान लगभग कितना होता है? तो ये होता है लगभग सैंतीस डिग्री सेल्सियस, ठीक है, लगभग सैंतीस डिग्री सेल्सियस होता है, कहीं कहीं थर्टी सिक्स पॉइंट नाइन दिया होता है, तो लगभग सैंतीस डिग्री सेल्सियस होता है। और इसी को अगर हम फारेनहाइट में देखें तो 98.6 के आसपास ये फारेनहाइट में इसका टेम्परेचर हमारे शरीर का होता है। तो इस प्रकार के 25 प्रश्न हमारे यहाँ समाप्त होते हैं। अगले 25 प्रश्न को नेक्स्ट वीडियो में हम डिटेल से आपको बताएंगे। और आपसे भी मेरा विनम्र निवेदन है कि यदि आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लग रहा है तो आप अपने तक सीमित ना रखें, अपने दोस्तों में इसको शेयर कीजिए और वीडियो को पूरा देखिए, ठीक है। मेरी ये कोशिश होती है कि यदि मैं इस प्रकार से क्वेश्चन का एक्सप्लेनेशन करूं कि जिससे आपको उस क्वेश्चन से संबंधित यदि कोई और भी क्वेश्चन पूछा जा रहा हो तो आप उसका भी उत्तर दे ले जाए। तो मेरी ये कोशिश है, यह कोशिश आपको कैसी लग रही है इसको कमेंट करके आप ज़रूर बताइएगा और अपने दोस्तों में शेयर करिए। और हाँ, एक बात और है, यदि आप पॉलिटी पढ़ना चाहते हैं वो भी विस्तार पूर्वक, ये चाहते हैं कि ऐसी पॉलिटी कहीं हमें मिल जाए जिससे हम मेंस में आंसर राइटिंग भी कर सकें, तो आप हमारे चैनल से जुड़िए। यहाँ पर वीरेश सर ने पॉलिटी को एकदम डिटेल में पढ़ाया है, लगभग 50 से 55 लेक्चर में, जिसमें उन्होंने केवल केवल पढ़ाई की बात की है, बिल्कुल उसमें वाहियात बातें नहीं हुई हैं। और उस, उन्होंने पीडीएफ नोट भी प्रोवाइड कराया है और आप कम समय में पूरी पॉलिटी को अच्छे से ख़त्म कर सकते हैं और अच्छा नंबर स्कोर करने में आपको जो मदद करेगी। और अगर आप इकोनॉमी पढ़ना चाहते हैं तो अभी अभी जस्ट एनसीईआरटी की इकोनॉमी शुरू की है वीरेश सर ने, और वो भी अभी 3 लेक्चर हुआ है उस पर, और इसके बाद उसका मेन पार्ट शुरू होगा जब एनसीईआरटी ख़त्म हो जाएगी। तो आप चैनल से जुड़ के आप ये वीडियो भी देख सकते हैं। और इसी के साथ विदा लेते हैं, नमस्कार।